देखिए, टाटा कैपिटल की तरफ से 2023 के स्कॉलरशिप फॉर्म्स निकल चुके हैं। ये scholarship forms class eleventh, class twelfth, इसके अलावा अगर आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कर रहे हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा डिप्लोमा या फिर पॉलिटेक्निक स्टूडेंट हो तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हो। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप tata captial pankh scholarship के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हो। वीडियो को कंप्लीट देखना, कुछ भी डाउट रहता है, कुछ समझ नहीं आता आपको तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर कर देना, ठीक है। तो स्कॉलरशिप अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। अमाउंट आप देख लीजिए यहाँ पर कि यहाँ पर आपको बारह हज़ार रुपये की जो अमाउंट है वो मिलेगी और up to eighty percent of the tuition fees या फिर अप टू बारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो आपकी ट्यूशन फीस का अस्सी परसेंट या फिर बारह हज़ार रुपये आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको पहले दिखा देता हूँ मैं लास्ट डेट क्या है इस स्कॉलरशिप फॉर्म के लिए। तो लास्ट डेट है इसकी पंद्रह नवंबर। तो अभी आपके पास आ, करीब लगभग पंद्रह दिन का टाइम बचा हुआ है। आज है अट्ठाईस तारीख, तो पंद्रह दिन का टाइम बचा हुआ है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई ज़रूर करें और अगर कोई आसपास या कोई फ्रेंड वगैरह एलिजिबल है तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको दो सेक्शन दिखाई दे रहे होंगे। तो जो फर्स्ट सेक्शन है ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो क्लास इलेवेंथ या फिर ट्वेल्थ में है, और जो सेकंड सेक्शन है वो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं या डिप्लोमा के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मान लीजिए जैसे कि आप अभी क्लास इलेवेंथ या फिर क्लास ट्वेल्थ में हो तो आप इस कैटेगरी के लिए अप्लाई करोगे और यहाँ पर आपको सिंपली व्यू डिटेल्स पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके सामने खुल जाएगी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, कितने पैसे आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं पहले हम यहाँ पर। तो सिंपल डॉक्यूमेंट्स हैं, आपका आधार कार्ड वगैरह, स्कूल का सर्टिफिकेट वगैरह हो गया, आपका इनकम प्रूफ हो गया आपकी फैमिली का। इसके अलावा प्रूफ ऑफ एडमिशन, जो अभी पढ़ाई कर रहे हो, जिसको स्कूल में हो अभी आप, वहाँ का आपको एडमिशन प्रूफ देना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर current academic year fee receipt देनी पड़ेगी, ठीक है। बेनिफिट की बात करें तो यहाँ पर आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो कोई भी स्टूडेंट्स कहीं से भी अप्लाई पढ़ रहा हो, क्लास इलेवन ट्वेल्थ में अप्लाई कर सकता है और आपके यहाँ पर कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए प्रीवियस क्लास में। जैसे कि अभी आप मान लीजिए क्लास इलेवेंथ में हो तो क्लास टेंथ में आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो तो क्लास इलेवेंथ में आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है।
आपके परिवार की वार्षिक आय यहाँ पर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और इसके अलावा आप एक इंडियन नेशनल स्टूडेंट्स होने चाहिए, मतलब इंडियन सिटीजन होने चाहिए, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर दिख रहा होगा अप्लाई नाउ, उस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं अभी कर रहा हूँ ग्रेजुएशन, तो मैं इस कैटेगरी के लिए अप्लाई करूँगा, नीचे वाली कैटेगरी के लिए सिंपली अप्लाई नाउ पे क्लिक करूँगा, ठीक है। इसके बाद हमारे सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको अपने जीमेल के थ्रू लॉगिन कर लेना है। उसके बाद ये वाला नाम आपके सामने लिखा जाएगा, जो भी आपका नाम होगा। इसके बाद आपको स्टार्ट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल डालनी पड़ेगी। तो जो भी इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी जा रही है वो सब कुछ आप यहाँ पर सही डालना, ठीक है। कुछ भी गलती मत करना, नहीं तो आगे दिक्कत आपको हो सकती है। इसके बाद आपको पेज को नीचे करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एड्रेस डालना पड़ेगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन डिटेल डालनी पड़ेगी, जो प्रीवियस आपकी क्वालिफिकेशन है वो डालनी पड़ेगी और जो करंट में भी पढ़ रहे हो। इसके बाद आपको यहाँ पर फैमिली मेम्बर की डिटेल डालनी पड़ेगी। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे। यहाँ पर आपका फ़ोटो हो गया, आधार कार्ड हो गया, एडमिशन लेटर हो गया, जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको यहाँ पर अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। बैंक की पासबुक भी आपको यहाँ पर अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और रेफरेंस में आपको यहाँ पर एक तो अपना रेफरेंस दे सकते हो, अपना नाम डाल देना, इसके बाद अपना नंबर और यहाँ पर लिख देना सेल्फ। इसके अलावा यहाँ पर आपको अपने ब्रदर, सिस्टर या फिर फादर का रेफरेंस दे सकते हो या ब्रदर का दे सकते हो या फिर किसी अदर का रेफरेंस दे सकते हो। जिसका भी आप रेफरेंस यहाँ पर दोगे उसका यहाँ पर आप रिलेशन सेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो भी आप करना चाहते हो, ठीक है। और कम से कम आपको दो रेफरेंस यहाँ पर ऐड करने पड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पर सेव पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एक बैंक अकाउंट ऐड करना पड़ेगा। इसके बाद सेव पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपको इस स्कॉलरशिप के बारे में कैसे पता चला। तो यहाँ पर आप जैसे कि मुझे अभी सोशल मीडिया के थ्रू पता चला है, तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए हमारी सारी डिटेल कम्प्लीटली फिल हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें कंसेंट देना होगा सिंपली। इसके बाद प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए अगर आपको कहीं पर भी कुछ मिस्टेक नज़र आती है तो आप उसको एडिट कर सकते हो और अगर सब कुछ ओके है तो आप सिंपली सबमिट कर सकते हो। तो मैं सिंपली सबमिट पे क्लिक करूँगा।
इसके बाद देखिए दोस्तों, हमारा जो फॉर्म था वो कम्प्लीटली फिल हो चुका है और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमने tata captial pankh scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई कर दिया है। ठीक है, अब आपको कुछ भी नहीं करना है, सारा काम आपका ख़त्म हो गया है। इसके बाद दोस्तों बात करूँ कि सबमिट करने के बाद हमें पता कैसे चलेगा कि हम सेलेक्ट हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर सिलेक्शन का प्रोसेस जाना होगा। आपने यहाँ पर फॉर्म भर दिया है, फॉर्म भरने के बाद यहाँ पर आपका जो आपने अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं, अपनी फैमिली इनकम डाली है, उस बेस पर एक मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। उसके बाद जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनका एक टेलीफोनिक इंटरव्यू होगा, आपके फ़ोन पर एक फ़ोन आएगा और वहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा। ठीक है, इंटरव्यू के बाद जो भी स्टूडेंट्स सेलेक्ट किए जाएंगे उनका एक फाइनल इंटरव्यू होगा और उसके बाद जो स्टूडेंट्स शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उनको मिलेगी स्कॉलरशिप। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों कुछ डाउट और हैं वो भी आपको पता होना चाहिए, जैसे कि इस स्कॉलरशिप में अमाउंट हर साल मिलेगा या सिर्फ एक बार मिलेगा। तो यहाँ पर सिर्फ देखिए वन टाइम आपको पेमेंट मिलेगी बस। ठीक है, इसके अलावा जैसे कि पूछा जा रहा है कि मैं सेकेंड ईयर में हूँ, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, तो बेसिक तीन डाउट थे। इसके अलावा कुछ और डाउट है आपका, कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट भी कर सकते हो। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ मैं। ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ वेट कीजिए। जैसे ही कोई डेट आएगी सिलेक्शन वगैरह की मैं वीडियो बना दूंगा, तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब जरूर करें हमें, ताकि आपको अपडेट मिलते रहें। Thank you very much video देखने के लिए।